नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि पुरुसों की जो लिंक सिकुड जाती है छोटा हो जाता है पतला हो जाता है श्रिंक हो जाता है वो क्यूं होता है उसका पीछे क्या कारण है मेरे पास धेरो पेसेंट आते हैं हर दिन उन होमेपैथे में किस तरह का ट्रीटमेंट अवेलेवल है इस प्रॉब्लम के लिए तो मैं डॉक्टर सुपर्यों होता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूटूब चैनल होम्यों के टिप्स पे दोस्तों लिंक का सिकुड ना छ चाकि उसे देख कर उसे समझ कर अब ट्रीटमेंट के लिए आगे बड़े जैसे किसी में अगर मॉर्णिंग एरेक्शन गायब होता है तो वो सबसे पहला सिम्टम होता है कि उसका अंधर यौन समस्या डेवलब हो रहा है ठीक उसी तरह से अगर आपका लिंक स्रिंक हो रहा है अंधर का तरफ घुस जा रहा है तो यह भी जो है एक दूसरा संकेत होता है जो आपका बॉड़ी जो आपका लिंग आपको दे रहा होता है और इसे देखकर समझ कर आपको एलाट होकर ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहिए जल से जल्द तो मेरे ख्याल से मैं क्या कहना चाह रहा हों आप लोग समझ गये होंगे कि आपको जो है लिंक का स्रिंकेज के लिए छोटा पन के लिए आपको ट्रीटमेंट नहीं कराना है आपका जो ट्रीटमेंट होगा वह आपका अंदर यौन समस्या डेवलब हो चुका है उसके लिए आपको ट्रीटमेंट कराना हो और जैसे ही आपका sex problem ठीक हो जाएगा तो उसी के साथ साथ आपका जो स्रिंकेज वाली problem है या morning reaction की जो problem है यह भी जो है automatically सही हो जाएगा इसके लिए आपको अलग से treatment नहीं करना पड़ेगा दोस्तो अब अगर medicine की बात करें यौन समस्या के लिए कौन सा medicine आपको देना चाह हुआ है या महिला हॉर्मोन जाए प्रोलक्टीन या फिर जो आपका estrogen हॉर्मोन है वो बढ़ने के कारण से हुआ है यह आपका नापुन सकता जो है या फिर मानसिक लेवल से है या आपका पिचूटरी ग्लांट से कोई समस्या है या आपका दिमाग से होते हुए आपका backbone से होते हुए आपका अंड़कोस तक पहुचता है क्या वहां से कोई प्रॉबलम है आपको या फिर आपका जनलनेंग की जो आपका खून का लाने का काम करता है लिंग पे वहां पे कोई समस्या है या फिर आपको वीनेस लिकेज की समस्या है या फिर वेरिकोसिल की आपको समस्य प्रमूग कारण हमने बताये है इसमें से कुछ भी आपका अंदर हो सकता है इसे छोड़ कर भी और भी बहुत सारी समस्या हो सकता है आपको हाट की कोई समस्या है या आपका liver function ठीक से ना हो या आपका cholesterol बढ़ा हुआ है तो ये तमाम कारण आपको हो सकता है ताकि आपका समस्या का मूल जड़ क्या है वो पता लगा जा सके और उसके according आपको treatment दी जा सके और homopathy में भी उसके according treatment होती है हाला कि जहां तक मैं न देखा है कि constitutional treatment से सभी समस्या ठीक हो सकता है लेकिन जो है इसी के साथ कुछ general medicine आपको जो है अलग से add करना पड़ता है जो क कि homopathy में इतनी सारी medicine से एक ही समस्या के लिए आप खुद confused हो जाएंगे कि आपको कौन सा medicine खाना चाहिए और किसको खाना नहीं चाहिए हो सकता है आपका जो समस्या है आपका friend को भी वही same समस्या है लेकिन इस बात का कोई guarantee नहीं है कि जिस medicine से आपका friend को आराम मिल रहा है वही medicine खाने से आपको भी आराम मिल जाएगा ऐसा इसलिए क्यों कि हो सकता है आप दोनों का problem सेम ही क्यों नहीं हो लेकिन आप और आपका मित्र एक इंसान नहीं है आपका mentality कुछ अलग है उनका mentality कुछ अलग है आपका family history कुछ और है उनका family history कुछ और है और homeopathy में इनी बा सभी यौन समस्या के cases में हमने एक ही medicine जैस सबको दिया है आप देख सकते मेरे चैनल को उपर इतनी सारी live वीडियो आपको देखने को मिलेंगे जहां मैंने patient को कैसे ठीक किया है वह हमने बताय हुआ है case video के माध्धम से और सभी patient का cases में हमने अलग-अलग medicine का प्रयोग किया है ऐसा नहीं कि same medicine से सबका problem ठीक हुआ है तो इसलिए मैं आप लोग को बार-बार बोलता हूं कि आप लोग self-medication बिल्कुल भी ना करें अगर आपको की समस्या है किसे एक अच्छी डॉक्टर के पास जाकर उनसे meet करके उनको case पुरा देखे उनसे treatment आप लीजिए तो दोस् से देख कर समझ कर जल्द से जल्द अपना यौन समस्या के इलाज कहीं से कराए तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही प्रेंट करता हूं so thank you very much and have a good day